हलो एंड वेल्कम टू टेली टॉकीज दोस्तों विग बॉस के घर में शिवानी ने निभाया बहन होने का असली धर्म शिवानी घर की एक ऐसी कंटेस्टन बन चुकी है जो जिस भी रिष्टे को बनाती है उसको दिल से निभाती है बीते दो दिन से घर में विशाल तूटा हुआ है और वो कुछ भी ठीक से खापी नहीं रहा है उसकी ड्यूटी है लंच बनाने की डिनर बनाने की लेकिन वो बिचारा वो भी ठीक से नहीं कर पा रहा और शिवानी ये बात भाब चुकी थी जिस वज़े से जब थोड़ी देर के लिए भी किचन से दूर हुआ विशाल तो शिवानी ने सबसे बड़ा कदम उठा दिया क्या किया शिवानी ने ऐसा और कैसे किया साबित कि वो है सोने की दिल वाली पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब आप जरूर कर लें और बेल आइकन को भी आप जरूर दबा दें दोस्तो बिग बॉस के घर में शिवानी देखती है कि विशाल कितना ज़्यादा तूटा हुआ है और उसको पूरी तरीके से साइड लाइन करवा दिया है अर्मान ने सबसे बोल बोल कर ऐसे में शिवानी खुद जाती है किचन में और विशाल जिसने दो दिन से ठीक से खाना तक नहीं खाया उसके लिए खाना डालती है और यहाँ पर ये बोलती भी नजर आती है कि मैं विशाल का खाना डाल रही हूँ उसने ठीक से खाना तक नहीं खाया है विशाल भईया भूके हैं और इस घर के लोग तो देख लो कैसे हैं जो उनको पूछ तक नहीं रहे हैं लेकिन मैं ऐसी निर्दई नहीं हो सकती ऐसा क्या ही कर दिया भईया ने भाबी तो खुद जा जाकर चिपकती थी विशाल भईया से दोस्तों ये बोलते हुए शिवानी ने विशाल का खाना डाला और उसको बातरूम में जाकर ये बात बोली कि भईया खाना डाल कर आई हूं तुम जरूर खा लेना भूके ना रहना इस घर में तो लोग बड़े नीच हैं वो तो पूछेंगे भी नहीं कि खाया या नहीं खाया लेकिन इन लोगों के चक्कर में आप भूके बिल्कुल भी मत रहना दोस्तो साफ है कि यहाँ पर शिवानी पूरी तरीके से विशाल को अब सपोर्ट कर रही है आप क्या कहेंगे कमेंट्स में आप हमें जरूर लिख कर बताएं वीडियो को लाइक को शेयर करना आप न भूलें